हेलो गाइस, आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि HOF का फॉर्म कैसे भरते हैं और ये फॉर्म किस काम में आता है। तो आपको बताऊं, ये फॉर्म जो आता है आधार कार्ड में Address Change कराने के काम में आता है, ठीक है, सबसे पहली बात। और ये फॉर्म जब भरा जाएगा जब आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होगा और जिनके आधार कार्ड के थ्रू आप अपने आधार कार्ड में Address Change करवा रहे हैं उनके आधार कार्ड में भी मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, ठीक है। ये बात आप समझ गए। और दूसरी बात मैं आपको बताऊं, मान के चलो अगर आप फादर के आधार कार्ड से अपने आधार कार्ड में Address Change करवा रहे हैं तो आपके आधार कार्ड में फादर का नाम आ जाएगा, ठीक है। अगर आप एक वाइफ हैं और हस्बैंड के थ्रू आप अपने आधार कार्ड में Address Change करवा रहे हैं तो हस्बैंड का नाम आपके आधार कार्ड में आ जाएगा। ये ध्यान रहे, ये दो ही करवा लें या यानी कि ये दो ही करवाएं, इन दो के अलावा और कोई अपने आधार कार्ड में HOF के थ्रू ना करवाएं। क्यों? क्योंकि अगर आप माने चलो अपने ब्रदर के थ्रू करवा रहे हैं अपने आधार कार्ड में एड्रेस, एड्रेस ठीक, तो आपको बताऊं कि ब्रदर का नाम उठकर आपके आधार कार्ड में आ जाएगा, ठीक है। इसलिए मैं आपको कहना चाहता हूं कि आप जब भी आधार कार्ड में Address Change करवाएं तो अपने फादर के थ्रू ही करवाएं, क्योंकि फादर का नाम उठकर आता है, ठीक है। अगर आप किसी और के थ्रू करवाएंगे तो उनका नाम उठकर आपके आधार कार्ड में आ जाएगा, ठीक है। सीओ के अंदर, जो कि सीओ लास्ट में होता है ना, सीओ एड्रेस के बाद सीओ, तो ये सीओ उठकर आ जाएगा। ये नाम फैजान अली, मान के चलिए फैजान अली है तो फैजान अली उठकर आ जाएगा। और यहाँ पर इस केस में क्या है, फैजान अली जो है ये, ये इनकी वाइफ है, ठीक है, यानी कि हस्बैंड वाइफ का रिलेशन है, तो वाइफ के अंदर क्या आ जाएगा, ये नाम उठ कर आ जाएगा, ठीक है। और ये एड्रेस उठ कर आ जाएगा उनके एड्रेस, उनके एड्रेस पे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं यहाँ पर। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, शेयर कर दें, लाइक ज़रूर करें। तो यहाँ पर क्या है, मान के चलो ये हस्बैंड के थ्रू यहाँ पर Address Change हो रहा है, तो हस्बैंड के आधार कार्ड में जो भी नाम है ये नाम आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर नाम लिख देंगे। और हस्बैंड के आधार कार्ड में जो भी एड्रेस है वो एड्रेस पूरा डिट्टो यहाँ पर फिल कर देना है कैपिटल लेटर में। उसके बाद जो यहाँ पर, यहाँ पर लिखेंगे आधार नंबर, हस्बैंड का आधार नंबर। ये काम ख़त्म हो गया, हस्बैंड के आधार कार्ड से जो भी लेना था हमने ले लिया। अगर मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर फादर के भी यहाँ पे करना चाहते हैं तो यहाँ पर फादर का नाम आ जाएगा और यहाँ फादर का एड्रेस आ जाएगा और यहाँ पर फादर आ जाएगा वाइफ की जगह, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पर वाइफ के थ्रू करवाना च-, हस्बैंड के थ्रू करवाना चाहता हूँ वाइफ का आधार कार्ड में एड्रेस, तो चलिए यहाँ पर हो गया, यहाँ पर वाइफ का नाम आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर वाइफ का क्या आ जाएगा, आधार नंबर, यानी कि जो Address Change करवा रहे हैं उनका आधार नंबर आ जाएगा। और क्या रिलेशन है इनके थ्रू, तो वाइफ का रिलेशन है तो वाइफ मैंने यहाँ पर लिख दिया है। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर नाम लिख देना है, ठीक है, जो Address Change करवा रहे हैं, और यहाँ भी नाम लिख देना है जो Address Change करवा रहे हैं अपना। समझ गया। मैं इसे जूम आउट करता हूँ थोड़ा सा और मैं दिखाता हूँ पूरी तरीके से। यहाँ पर हस्बैंड का आधार कार्ड में जो भी है वो उठकर यहाँ पर आ जाएगा, यानी कि हस्बैंड का नाम आ जाएगा और हस्बैंड का आधार Address आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पर। और हस्बैंड का क्या आ जाएगा यहाँ पर, मोबाइल नंबर। ये काम ख़त्म। नीचे को आएंगे, यहाँ पर जो Address Change करवा रहे हैं उनका नाम आ जाएगा, उनका आधार कार्ड नंबर आ जाएगा और यहाँ पर क्या रिलेशन है इनसे, तो ये रिलेशन यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। नीचे यहाँ पर तीन दोनों जगह नाम यहाँ पर फिल कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर जो है HOF है जो, यानी कि ये, ये अपना साइन करेंगे यहाँ पर नीचे, उसके बाद डेट लिखेंगे और ये फिल हो जाएगा पूरी तरीके से। तो इस तरीके से HOF का फॉर्म फिल होता है, ठीक है। और अगर आपको सीखना है कि HOF का फॉर्म किस तरीके से अपलोड करते हैं और क्या प्रोसेस है इसको फिल करने का और क्या प्रोसेस है Address Change करने का ऑनलाइन, तो आ, आ, ये इस वीडियो की लिंक यानी कि Address Change करने की वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पर जाकर आप देख लें कि ऑनलाइन का क्या प्रोसेस है। ये तो मैंने आपको फॉर्म भरना सिखाया है, अगर आपको ऑनलाइन सीखना है कि इस फॉर्म को कैसे अपलोड करते हैं, कैसे Address Change करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर जाकर यानी कि इस वीडियो के लिंक, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं। और दूसरी बात मैं बताना चाहता हूँ कि आपके जो यहाँ पर फैज़ान अली है, मान चलिए, इनके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और यहाँ पर ये वाइफ है, इनके भी आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तभी ये फॉर्म आप भरें और फिर ये प्रोसेस करें, नहीं तो मत करना, वरना पैसे आपके बर्बाद चले जाएंगे, ठीक है। बर्बाद का मतलब ये है कि मान के चलो इनके आधार कार्ड में Address ठीक है, इन्होंने फिल करा, पता चला कि इनके आधार कार्ड में नंबर लिंक नहीं है, तो फीस यहीं कट जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर जब आएंगे तो ओटीपी जाएगा नहीं, तो आपकी फ़ीस बर्बाद चली जाएगी। इसलिए मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आप जो है पहले दोनों में देख लें कि इसमें भी और इसमें भी नंबर लिंक है या नहीं है, ठीक है, उसके बाद ही करें। I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आपको पसंद आएगा और आपके लिए हेल्पफुल हुआ होगा। तो वीडियो को करते हैं एंड और मिलते हैं अगले वीडियो में कोई और नए टॉपिक के साथ।